नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे मध्य प्रदेश के पश्चिमी निमाड़ में कुंदा नदी के तट पर स्थित खरगोन शहर के इतिहास के बारे में। खरगोन शहर, जो कि दो लाख से ज्यादा आबादी का एक तेजी से उभरता हुआ शहर है। खरगोन का इतिहास शुरू होता है हैहय राजवंश से, जिनकी राजधानी माहिष्मती यानी आज का महेश्वर थी। इस वंश के सबसे प्रतापी राजा थे राजा सहस्त्रार्जुन। सहस्त्रार्जुन का उल्लेख हमें भारतीय पुराणों में मुख्यता से मिलता है। सहस्त्रार्जुन के ही काल में हमें भगवान परशुराम, भगवान दत्तात्रेय तथा रावण का भी उल्लेख मिलता है। हैहय राजवंश के बाद यहाँ पर कभी मौर्य तो उसके बाद गुप्त राजवंश का राज रहा। फिर दसवीं शताब्दी में यहाँ पर मालवा के परमार राजवंश का राज रहा। परमार शासकों ने खरगोन के निकट स्थित ऊन नामक स्थान पर बहुत ही सुंदर मंदिरों का निर्माण करवाया। इन मंदिरों की सुंदरता को देखते हुए ऊन को पश्चिमी निमाड़ का खजुराहो भी कहते हैं, क्योंकि इसका निर्माण भी उसी समय किया गया था। माहिष्मती के प्रसिद्ध राजा भल्लाल देव यहाँ पर भल्लालेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। इसे सुन के आपको बाहुबली फिल्म के माहिष्मती राजा भल्लाल देव की याद आ गई होगी। जी हाँ, बाहुबली की कहानी इन्हीं माहिष्मती के शासकों से प्रेरित थी। दसवीं सदी का प्राचीन महाकालेश्वर मंदिर, प्राचीन ओमकारेश्वर मंदिर, प्राचीन हटकेश्वर मंदिर, इसी कारण इस जगह का पुरातात्विक महत्व काफी बढ़ जाता है। मध्य युग में यहाँ पर मालवा के सुल्तानों का शासन रहा, जिनकी राजधानी मांडू थी। फिर यह मुगल शासक अकबर के अधीन हो गया। उसके बाद सत्रहवीं सदी में यहाँ पर मराठों का राज हो गया, जिन्होंने खरगोन के पास ही स्थित महेश्वर तथा बड़वा में किले तथा मंदिरों का निर्माण कराया, विशेष रूप से देवी अहिल्याबाई द्वारा। यूं तो खरगोन अपने कपास और मिर्ची के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, पर यहाँ का नवग्रह मंदिर भी काफी दर्शनीय है। खरगोन किसी भी राजवंश की कभी भी प्रमुख राजधानी नहीं रहा, इसलिए इतिहास में हमें इसका उल्लेख ज्यादा नहीं मिलता है। यह थी खरगोन के इतिहास के बारे में हमारी संक्षिप्त जानकारी। आशा करते हैं आपको पसंद आई होगी।